क sauce भात इसने वोलक然后 to channel latae LR Literally बात्या सब सबकर सबागति है वाइस वीडियो में तो फ्रेंड आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे टाइप ओप एलेक्टक एस मुस्लेटर के बारे में तो फ्रेंड इस वीडियो को स्टाट से लेकर पर एंड तक देखिए ताकि आप पूरा इंफर्मेशन लेशा के इस वीडियो से जो टाइप आप एलेक्टिकल इंसुलेटर है तो पहले फ्रेंट्स आपको बता दूँ कि इंसुलेटर होता क्या है तो फ्रेंट्स यह जो इंसुलेटर होता है हमारा टांस्मिशन और लिए होता है कि हमारा जो कारेंट कॉंडेक्टर में कारेंट है यह हमारा टावर तक नहीं पहुचता है यह हमारा जो पूल होता है ओप पूल से हमारा एंगल तक कारेंट नहीं आ सकता है इसलिए इस इंसुलेटर का यूज किया जाता है और बेसिकली जो हमारा मैटरियाल यूज होता है इंसुलेटर के लिए वह है प्लास्टिक, राबर, एयर, उड, ग्लास और माइका जैसी मैटरियाल यूज होता है इंसुलेटर में और हमारा ट्रांस्मिशन लाइन डिस्टिबिशन लाइन इंसुलेटर मैटरियाल जो यूज होता है पॉर्सलेन, क्लास, पॉल linear contribution line में यूज़ करते हैं और PIN टाइप इंसुलेटर जो हमारा है इसको हम 33ATT के भी तक यूज़ करते हैं और उस के बाद हमारा यू सिलेटर और पीन के dide उपर फिस जाए इसलिए हम इसको एक एक्स्ट्रा तार लेके उस जो इंसुलेटर है उससे हम लपेड दियते हैं ताकि कॉंडेक्टर ना गिर जाए और फ्रेंड्स जो हमारा पीन टाइप इंसुलेटर है एक वोल्टेज के मामले में कुछ अलग-अलग सेप के होता है और यानि यहां पर देखे 11 के लिए इस तरह कुछ इस तरह का सेप का होता है हमारा पीन टाइप इंसुलेटर और जो हमारा 33 के लिए होता है वह हमारा कुछ इस तरह सेप का होता है और 66 के लिए कुछ इस तरह सेप का होता है तो फ्रेंड्स बेसिकली जो हमारा पीन टाइप इंसुलेटर ह वो हमारा 33 के भी से उपर हम यूज नहीं करते क्योंकि वो कमजोर होगा पिन टाइप इंसुलेटर यूज अगर करेंगे ज्यादा वोल्टेज में तो हमारा जो सेकेंड टाइप इंसुलेटर है वो है हमारा सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर सस्पेंशन टाइप इंसुलेट को सिरीज में करेक्ट करके हम सस्पेंशन टाइप इंसिलेटर टायर करते हैं और जो हमारा डिस्टाइप इंसिलेटर है डिस्टाइप इंसिलेटर है जो हमारा Suk इस्टिक distribution होती है उहाँ पर हमारा एक डिस ही यूज करा जाता है क्यूंकि हमारा उहां का voltage होता है 11 के भी हमारा distribute होता है इसले एक डिस का उप्योग किया जाता है और हमारा जो suspension type insulator है suspension type insulator में बहुत सारे डीसों का उप्योग किया जाता है वो टावर के नीचे हम बहुत सारे डीस को सीरीज में कनेट करके सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर को तायार करते हैं और आप जो पिक्चर में देख रही है यह एक सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर और जो हमारे सस्पेंशन टाइप होता है और जो हमारा सस्पेंसर टाइप इंसुलेटर है इसका वोल्टेज जो सह सकती है वह है सब्सक्राइब के भी तक और यहां पर देखिए एक डिस जो है हमारा वह 11 के भी के भोल्टेज तक जहल सकती है तो आगर हमारा एक टीस 11 के भी जहल सकती है तो हम आगर एक के बाद एक तीन डीस को connect करें तो जो हमारा भोल्टेज जहल सहीगा वो है 33 के भी हमारा भोल्टेज को आसानी से जहल सकता है और पेंट जो हमारा जो suspension टाइप इंसुलेटर होता है वो transmission लाइन में यूज होता है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा भोल्ट होता है इसलिए बहुत सारे डीसों का उपयोग गया जाता है और जो हमारा थार्ड टाइप इंसुलेटर है वो है नदी आ जाये तो नदी के ओपर से ऐगा transmission लाइन जा रहा है तो tracks लिए दया और अगर transmission को mest लेना हो तब भी हमारा श्ट confused लेटर का यूज होता है और अगर हमारा transmission kेंसले पकार अगर मोल्ड लेना हो तब भी हमारा यहीन ट्रेंटी इंसुलेटर काम आता है अब लिब्टिचर में देख रही हैं और अगर हमारा को मोड लेना है तो बीच में हमारा रहता है जो टावार के दो पर लगा रहता है इंसलेटर और एक दिख घ minded को पोल के साथ आंगेल चो होता है जो घुसके साथ अगल होता है। को हम कहते है dklamp और जो सेकल टाइप इन्सुलेटर के इसकी बीच से तार को फसा करके और एक एक extra तर लेकर इसको वाण्डिंग करके दिया जाता है तो इस तरह यूज़ होता है क्लंट टाइप इंसुलेटर और हमारा फिप्त जो इंसुलेटर है वो है पोस्ट टाइप इंसुलेटर ये इंसुलेटर हमारा यूज होता है बेसिकली जो हमारा पावर स्टेशन होता है वहाँ पर हमारा इसका उप्योग किया जाता है या पावर जेनरेटिंग जहाँ पर होता है व बोखती AO होती है और जो अमारा इसके हेवी होने का कारण है यह जो पाॉर्स pessoa जो बासबार और सोगते बोहत इंदसी का विए was using जिस का नंबर फॉट्ष जांदा और हम या इंदसुद्रफ का नंबर फ्रॉस स्टे का सब्र में करेंगर और है कोती स्टे का तेड Cord 22 जो हमारा िनसुलेटर यूज किया जाता है उसको हम स्टे इंसुलेटर कहते हैं आप इस इमेज को देखिए इस इमेज में हमारा इन्सुलेटर है और स्टे टाइप इंसुलेटर याजय हमारा जो प्लहते हैं और भी हमारा इंसुलेटर है जैसे कि रिल इंसुलेटर ब्रेक इंसुलेटर इन सब इंसुलेटर हमारा जो डिस्टिब्यूशन लाइन है इसमें यूज किया जाता है इस टाइप का इंसुलेटर तो फ्रेंड्स ए था कुछ इंसुलेटर के बारे में बेसिक इंफर्मेशन त तो फ्रेंड्स आगर हमारा वीडियो पसंद आए तो फ्लीज एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिक्शन बेल को भी अन कर देना और हमारे साथ जूरी रहने के लिए थैंक यू और थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो और बाई